केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने अपने निवास स्थान समीरपुर में बेबनार के माध्यम से मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के साथ जिला ऊना में विकासात्मक गतिविधियों के करीब 70 करोड़ के उद्घाटन व शिलान्यास कार्यक्रम में भाग लिया। इस मौके पर अनुराग ठाकुर ने जहां जनता को बधाई दी, वहीं कांग्रेस पार्टी को भी आड़े हाथों लिया। उन्होंने जम्मू कश्मीर का चुनावी प्रभारी बनने पर राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नडडा का आभार जताया तो वहीं विकास को ही अपना चुनावी एजेंडा करार दिया। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने जम्मू कश्मीर के स्थानीय निकाय में चुनावों की बड़ी ज़िम्मेदारी देने पर भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का आभार जताया है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के लिए पीएम मोदी ने ऐतिहासिक कदम उठाए हैं और जम्मू कश्मीर के विकास के लिए जनता के बीच में जाएँगे और विजय प्राप्त करेंगे। उन्होंने कहा कि प्रयास किया जाएगा कि जम्मू कश्मीर में पिछले कई सालों में खोया है, उसे वापस लाकर विकास करवाया जाएगा।
राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी का, जिन्होंने ज़िम्मेदारी सौंपी है और हम माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने जो जम्मू कश्मीर के लिए ऐतिहासिक कदम उठाए हैं, जम्मू कश्मीर के विकास में जो एक नई गाथा लिखी है और जम्मू कश्मीर के और विकास करने के लिए हम जो प्रयासरत हैं, इन सब विषयों को लेकर जनता के बीच में जाएँगे और निश्चित तौर पर इन स्थानीय चुनावों में हम विजय प्राप्त करेंगे। हम प्रयास करेंगे स्थानीय कार्यकर्ताओं के माध्यम से जन जन तक मोदी सरकार की उपलब्धियों को पहुँचाने का और विश्वास दिलाएँगे कि जम्मू कश्मीर ने जो पिछले कई वर्षों में खोया है, उसको कई गुना ज़्यादा विकास के रूप में जम्मू कश्मीर को देने का काम करेंगे।
जम्मू कश्मीर में कांग्रेस, एनसीपी और पीडीपी के एकजुट होकर चुनाव मैदान में आने पर भाजपा चुनाव प्रभारी अनुराग ठाकुर ने कहा कि जम्मू कश्मीर की जनता ने आतंकवाद के कारण बहुत कुछ खोया है और लोगों को जो चीज़ें मिलनी चाहिए थी उनके लिए देरी हुई है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में जन लोगों ने व्यक्तिगत एजेंडे के तहत काम किया था और अब इकट्ठा होकर एक बार फिर से जनता के सामने जाएँगे तो ऐसे लोगों को जनता भी नकारेगी। उन्होंने कहा कि जनता जानती है कि विकास पहले पूर्व पीएम अटल जी ने करवाया है और अब पीएम मोदी सरकार ही करवा सकती है। उन्होंने कहा कि भाजपा विकास को ही एजेंडा बनाकर जनता के बीच में जाएगी।
जम्मू कश्मीर की जनता ने आतंकवाद के कारण बहुत कुछ खोया है। परिवार के सदस्य खोए, विकास को खोया, कुछ लोगों ने अपना भविष्य खोया। मुझे लगता है जो उनको मिलना चाहिए था उसमें बहुत देरी हुई और जिन लोगों के कारण हुई, आज वो केवल राजनीतिक पद, राजनीतिक लाभ लेने के लिए अगर इकट्ठे भी हो रहे हैं तो जनता उनको अब समझ चुकी है।
जनता जानती है अगर विकास कोई करवा सकता है तो पहले अटल जी की सरकार ने कराया, अब नरेंद्र मोदी जी की सरकार करवा रही है। और हम विकास को ही एजेंडा बनाकर जनता के बीच में जाएँगे। जनता के लिए हमने जो काम किया है, आगे और करके देंगे।
केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि HAMIRPUR संसदीय क्षेत्र के ऊना में करोड़ों रुपए के शिलान्यास और उद्घाटन किए गए हैं। उन्होंने कहा कि विकास के लिए हिमाचल सरकार के साथ मिलकर काम करवाया जा रहा है और आगे भी ये दौर जारी रहेगा। उन्होंने विश्वास जताया कि भविष्य में विकास कार्य होते रहेंगे।
से ज़्यादा के प्रोजेक्ट का शिलान्यास और उद्घाटन ऊना विधानसभा क्षेत्र में आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। आगे भी इसी तर्ज पर जिला ऊना के विकास के लिए और ऊना विधानसभा क्षेत्र के लिए जो आज विशेष तौर पर किया गया, वो विभिन्न क्षेत्रों के लिए, चाहे वो पानी, सड़क, शिक्षा, स्वास्थ्य, इन सबको लेकर, खेलों को लेकर ये सब प्रोजेक्ट्स को आज लागू किया गया है। और मुझे पूर्ण विश्वास है आगे भी इसी तरह से हम ऊना के लिए और योजनाएँ लाते रहेंगे।
अनुराग ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस जब जब देश में चुनाव हारती है तो ठीकरा ईवीएम पर फोड़ना शुरू कर देती है। उन्होंने कहा कि बिहार के चुनावों में रैलियां करने के बजाय कांग्रेस के युवराज राहुल गांधी शिमला की वादियों में आराम फरमा रहे थे और उनके नेतृत्व पर प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस को आत्मचिंतन करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस को सोचना चाहिए कि आज भी गांधी परिवार कांग्रेस को जिता सकता है कि नहीं, और साथ ही कांग्रेस को सोचना चाहिए कि गांधी परिवार से कैसे मुक्ति पाई जा सके।
मुझे लगता है भविष्य की ओर देखने की बजाय या अपनी कमियों की ओर देखने की बजाय कांग्रेस जब जब चुनाव हारती है, ठीकरा ईवीएम पर फोड़ना शुरू करती है। जब जीतती है तब ईवीएम का कोई जिक्र नहीं आता है। ये सिलेक्टिव काम जो है, चुन चुन कर कि चुनाव हार जाओ तो ईवीएम पर ठीकरा फोड़ो, लेकिन ये कभी नहीं कहती कि उनके युवराज बिहार के चुनाव में बिहार में रैली करने की बजाय शिमला की ठंडी वादियों में आराम फरमा रहे थे। उनकी नेतृत्व पर प्रश्न चिन्ह कांग्रेस के नेता स्वयं उठा रहे हैं। कांग्रेस को आत्मचिंतन करने की आवश्यकता है। क्या गांधी परिवार आज भी कांग्रेस को कोई चुनाव जिता सकता है? अगर नहीं जिता सकता तो कांग्रेस के नेताओं को सोचना होगा कि इनसे कब, कैसे मुक्ति पानी है, कैसे बदलाव करना है। ये उनका अपना तरीका है सोचने का, अपना विचार है। अगर उनमें क्षमता होगी तो कर पाएँगे, नहीं तो जो बेचारे उनके वरिष्ठ नेता जो वर्षों तक गांधी परिवार के बहुत वफादार रहे, उन पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया, उनको भी दरकनार कर दिया, जब उन्होंने अपने ही पार्टी को आत्मचिंतन करने की बात कही और कहा कि सोचना चाहिए। मुझे लगता है कांग्रेस सोचने के लिए तैयार नहीं और देश की जनता कांग्रेस के बारे में सोचने के लिए तैयार नहीं।
प्रदेश के विपक्ष के नेता मुकेश अग्निहोत्री के सेंट्रल यूनिवर्सिटी के साथ केंद्र के प्रोजेक्टों पर किए गए बयानों पर अनुराग ठाकुर ने पलटवार करते हुए कहा कि जब कांग्रेस की सरकार हिमाचल में रही थी तो HAMIRPUR में मेडिकल कॉलेज की जमीन नहीं मिल सकी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए भी कुछ नहीं हुआ था। उन्होंने कहा कि एम्स के लिए तीन साल का कार्यकाल कांग्रेस ने लिया था और कांग्रेस कभी नहीं चाहती थी कि प्रदेश में विकास हो। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकारों में ही प्रोजेक्टों को जमीन देने की आनाकानी हुई है और अब प्रदेश में बीजेपी सरकार में कमियों को दूर किया जा रहा है। अनुराग ठाकुर ने कहा कि HAMIRPUR संसदीय क्षेत्र के प्रोजेक्ट मेरे ड्रीम प्रोजेक्ट हैं, जिन्हें पूरा करवाने के साथ धरातल पर काम किया जाएगा।
देखिए, पिछले पाँच वर्ष जब कांग्रेस की सरकार रही, HAMIRPUR में मेडिकल कॉलेज की जमीन नहीं दी गई। सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो जमीन भारतीय जनता पार्टी की सरकार देकर गई थी, वहां पर पाँच साल तक पैसा जमा नहीं करवाया कांग्रेस की सरकार ने। अगर आप एम्स अस्पताल को देखें तो एम्स मेडिकल कॉलेज और अस्पताल को भी जमीन देने में लगभग तीन वर्ष का काल कांग्रेस ने लिया। ये अपने आप में दिखाता है कि कांग्रेस कभी नहीं चाहती थी कि बड़े प्रोजेक्ट हिमाचल प्रदेश में आए। लाने में विलंब जो हुआ कि उसको लागू नहीं करवा पाए, उसका बड़ा कारण था कि जमीन देने में आनाकानी कांग्रेस की सरकार करती रही। अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार है तो उसमें गति भी देखने को मिल रही है और जहां पर कमियां भी हैं वहां किन अधिकारियों, किन के कारण कमियां हैं, हम उसको भी खुलकर चर्चा करते हैं। और कमी ना हो, चाहे कोई भी हो, ये प्रोजेक्ट जो है ये हमने बड़ी मुश्किल से केंद्र से मंजूर करवाए, हिमाचल के हित के लिए करवाए। सरकार एक हो या दूसरी हो, इसका फर्क नहीं पड़ता। ये हिमाचल के लोगों के लिए नरेंद्र मोदी जी की सरकार के दिए प्रोजेक्ट हैं, इनको लागू करवाना हमारी प्राथमिकता है और इसके लिए मैं प्रतिबद्ध हूं। इसके लिए कोई भी होगा इन प्रोजेक्ट्स को लागू करवा कर ही छोड़ूंगा, क्योंकि इनके लिए मैं लड़ा हूं। ये मेरे ड्रीम प्रोजेक्ट हैं। कोई संसदीय क्षेत्र शायद ही ऐसा होगा जहां पर एम्स भी हो, पीजीआई भी हो, ट्रिपल आईटी भी हो, एनआईटी भी हो, सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी हो, मेडिकल कॉलेज भी हो और कई केंद्रीय विद्यालय भी है। मैंने अपने प्रयासों से, मोदी जी के आशीर्वाद से अपने संसदीय क्षेत्र के लिए कराए हैं। इनके लिए मैं पहले भी लड़ा हूं और सिस्टम से लड़ने के लिए पहले भी तैयार था, तब भी काम करवाए। ये कांग्रेस वाले अच्छी तरह जानते हैं।
आज जब अपनी सरकार है, अगर मुझे अपने अधिकारियों से भी जिस तरह से काम करवाना करवाएँगे, इसको धरातल पर लागू करवाएँगे।
अनुराग ठाकुर ने भैया दूज और राष्ट्रीय प्रेस दिवस पर प्रदेश और देशवासियों को बधाई दी और कहा कि भैया दूज पर भाई बहन के रिश्ते को और मजबूत बनाएँ। साथ ही राष्ट्रीय प्रेस दिवस के मौके पर प्रेस दिवस की बधाई दी और कहा कि लोकतंत्र को मजबूत करने में मीडिया ने योगदान दिया है। उन्होंने कहा कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में अपनी सहभागिता निभाई है, वे बढ़िया है। उन्होंने कहा कि प्रेस ने सभी चीजों को जन जन तक पहुँचाने में अहम भूमिका निभाई है, जो कि काबिल तारीफ है।
इस पर मैं सभी देश के अपने भाई और बहनों को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ। और जितने हर्षोल्लास से इसको मनाया जाता है, एक अवसर है भाई बहन के रिश्ते को और मजबूत करने का। मैं अपनी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएँ और बधाई देना चाहता हूँ। प्रेस दिवस पर भी मैं अपने प्रेस के सभी बंधुओं को, बहनों को, सबको बहुत बहुत बधाई शुभकामनाएँ देता हूँ कि इस लोकतंत्र को मजबूत करने में जो हमारी प्रेस के भाई और बहनों ने अपना योगदान दिया है, ये आज भारत अगर दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है तो इसको और मजबूत बनाने में एक प्रेस का बहुत बड़ा योगदान रहा। खराब को खराब दिखाना, सही बात को जन जन तक पहुंचाने में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। और मैं चाहूंगा इस लोकतंत्र को और मजबूत करने के लिए प्रेस अपना योगदान देता रहे। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।